दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा में विधानसभा चुनाव चल रहा है। 5 अक्टूबर को हरियाणा की जनता तय करेगी कि अगले 5 साल हरियाणा किसका। असल में 5 अक्टूबर को जब हरियाणा की जनता मतदान करेगी तो उसमें कई मुद्दे होंगे, प्रत्याशियों के चेहरे होंगे, पार्टियों के नारे होंगे, पार्टियों के वादे होंगे और इस सबसे बढ़कर होगा क्षेत्रीय समीकरण। विधानसभा चुनाव के दौरान हम लगातार आपसे जुड़ रहे हैं, आपको बता रहे हैं कि कहाँ क्या हो सकता है, चाहे वो हमारे एनालाइज हो और चाहे वो पब्लिक पोल के हिसाब से जनता क्या चाहती है। हमारा प्रयास होता है कि आप तक बात पहुंचाएं। इस वीडियो में मैं आपके साथ हूं हरियाणा की एक प्रमुख विधानसभा सीट, हरियाणा के एक प्रमुख विधानसभा सीट और प्रमुख शहरी विधानसभा सीट फरीदाबाद 89 को लेकर। फरीदाबाद 89 जहां पर कि भारतीय जनता पार्टी से कैंडिडेट हैं vipul goel, 2014 में विधायक बने थे, 2019 में भाजपा ने उनको टिकट नहीं दिया और 2024 में फिर चुनाव मैदान में है भाजपा के टिकट पर। और कांग्रेस की तरफ से एक बार दोबारा है यहाँ पर lakhan singla. 2019 में lakhan singla का मुकाबला हुआ था नरेंद्र गुप्ता से और इस चुनाव में lakhan singla का मुकाबला होना है vipul goel से। विपुल को भाजपा का टिकट भाजपा की पहली सूची में मिल गया था। और अगर मैं बात करूं lakhan singla की, तो lakhan singla को कांग्रेस का टिकट जो मिला, कांग्रेस ने अपना कैंडिडेट बनाया, उनको जो कांग्रेस की दूसरी सूची आई, अंतिम सूची, यानी कि 11 तारीख की देर रात को, उसके अंदर lakhan singla का नाम आया। अब चुनाव शुरू हो चुका है। राजनीतिक क्षेत्रों में कहा यह जाता है कि फरीदाबाद 89 की विधानसभा सीट भारतीय जनता पार्टी की सीट मानी जाती है। 2007 के परिसीमन के बाद जो स्वरूप बना फरीदाबाद विधानसभा सीट का, हालांकि उससे पहले अस्तित्व में नहीं थी। 2007 से पहले जो परिसीमन हुआ 2007 में, उससे पहले फरीदाबाद के अंदर 3 विधानसभा सीट हुआ करती थी। वो फरीदाबाद एनआईटी कहा जाता था, बल्लभगढ़ और मेवला महाराजपुर। बल्लभगढ़ वाली सीटें हम छोड़ देते हैं। और उसके बाद में जो सीटें बनी वो फिर बनी फरीदाबाद 89, उसके अंदर अस्तित्व में आ गई, तिगांव आ गई, मेवला महाराजपुर खत्म हो गई, एनआईटी की एनआईटी रह गई, बड़खल बन गई और बल्लभगढ़ थी ही, यानी कि उन दो में से 4 विधानसभा सीटें बन गई। अगर फरीदाबाद 89 की बात करूं तो पूरी तरह शहरी सीट है और 2009 में यहां पर कांग्रेस के आनंद कौशिक चुनाव जीत गए थे। उनका निधन हो चुका है, देहावसान हो चुका है। और भारतीय जनता पार्टी को 2014 और 2019 दोनों चुनावों में जीत मिली। 2014 में vipul goel यहाँ से विधायक बने, आधा समय बाद सरकार में वजीर बने और उनको फिर 2019 का टिकट मिला नहीं। लोकसभा टिकट मांग रहे थे, 2019 में तैयारी कर रहे थे, लेकिन कृष्णपाल गुर्जर उन पर भारी पड़े और विधानसभा का टिकट भी गंवा बैठे थे। राजनीतिक गलियारे में अब जो चर्चाएं हैं वो चर्चाएं कुछ ऐसा कह रही हैं कि यहाँ मुकाबला बहुत कड़ा होने जा रहा है। फरीदाबाद विधानसभा 89 को लेकर जब चुनाव शुरू हुआ था तो उस समय ये कहा जाता था कि vipul goel यहाँ भारी पड़ेंगे। हालांकि कई बार मेरी बात हुई हुआ करती थी कांग्रेस के लोगों से भी और भाजपा के लोगों से भी, जहां भारतीय जनता पार्टी के लोग कहते थे कि उनका कैंडिडेट कोई भी हो वो मैदान में उतरेंगे, तो वहीं कांग्रेस के लोग कहा करते थे, क्योंकि कांग्रेस का मतलब यहाँ पर खासकर lakhan singla तैयारी कर रहे थे और lakhan singla के समर्थक जो लोग थे वो कहते थे कि अगर vipul goel को टिकट मिला तो फिर उनके लिए चुनाव बेहतर होगा। और अगर मैं आपको आज बताऊं जो ग्राउंड में दिख रहा है उससे तो ऐसा लगता है कि जैसे lakhan singla के समर्थकों का जो वो आइडिया था, जो उनकी सोच थी, वो कहीं ठीक थी। आज अगर विधानसभा चुनाव में आप देखें तो इस समय जो माहौल बना हुआ है वो दोनों प्रत्याशियों में कांटे का है। कांग्रेस का टिकट मांगने वाले जो लोग थे, यहाँ पर कांग्रेस की टिकट की इच्छा करने वाले लोगों में lakhan singla के बाद सुमित गौड़ थे, इसके अलावा बसंत विरमानी थे, कुछ नए नाम भी इसके उस चेहरों में थे, बलजीत कौशिक का नाम भी उसके अंदर प्रमुख था कुमारी सैलजा गुट से। और अगर भारतीय जनता पार्टी की मैं आपसे बात करूं तो भारतीय जनता पार्टी से जो टिकट की इच्छा थी वो vipul goel के बाद में यहाँ पर अजय गौड़ का नाम बहुत बड़ी गंभीरता और प्रमुखता से लिया जाता था। यहाँ पर जो निवर्तमान विधायक हैं नरेंद्र गुप्ता, उनका भी नाम था। मनोहर लाल आए थे नामांकन कराने के लिए vipul goel का, नरेंद्र गुप्ता को मनाने भी गए थे। हालांकि नरेंद्र गुप्ता को मनाने की जरूरत लगता नहीं था कि थी, क्योंकि नरेंद्र गुप्ता सीधे सरल और सौम्य स्वभाव के माने जाते हैं। यहाँ पर जो दूसरे प्रत्याशी थे, जो दूसरे दावेदार थे, प्रत्याशी तो नहीं कहूँगा, अजय गौड़। अब इस समय अगर मैं कहूँ तो vipul goel के चुनाव प्रचार में भारतीय जनता पार्टी की कोर टीम का कहीं अभाव दिख रहा है। राजनीतिक हवाएं कुछ ऐसा संकेत दे रही हैं दे रही हैं कि जैसे जो चल रहा था बीजेपी के अंदर सब कुछ, वो आज भी चल रहा है। जो टिकट की वर्चस्व की लड़ाई बीजेपी में बनी हुई थी वो आज भी बरकरार है। अगर मैं आपको बताऊं तो फरीदाबाद विधानसभा का जो जातिगत समीकरण अगर लें तो यहाँ पर पंजाबी मतदाता बहुत बड़ी संख्या में है। पंजाबी मतदाताओं के साथ बड़ी बात यह है कि यहाँ पर कोई कांग्रेस या बीजेपी किसी भी पार्टी का कैंडिडेट पंजाबी समाज से नहीं है। पंजाबी समाज के लोग भूपेंद्र सिंह हुड्डा का जो करनाल में सम्मेलन हुआ था और उसमें जो रिफ्यूजी शब्द हटाने के लिए जो बोर्ड बनाने की बात कही गई थी उससे काफ़ी प्रभावित हैं। पंजाबी समाज के साथ दूसरी बात यह है कि मनोहर लाल खट्टर के मुख्यमंत्री पद से हटने के बाद, भले ही मनोहर लाल के मुख्यमंत्री रहते पंजाबी समाज कोई बहुत आगे ना दिखाई पड़ता हो, लेकिन उनके मुख्यमंत्री पद से हटने के बाद कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि पंजाबी समाज के अंदर कोई पीड़ा है और वो सामने भी दिख रही है। आप किसी विधानसभा क्षेत्र में चले जाएं, मैं बात आपसे फरीदाबाद की कर रहा हूं, तो फरीदाबाद के सेक्टर्स में खासकर पलवल से फरीदाबाद के अंदर बहुत बड़ी संख्या में लोग बसे हुए हैं। सेक्टर 9, 10, 11, इन कहीं चले जाएं आप, 16, 15, आपको पलवल जिले से, खासकर पलवल शहर से आया हुआ, पलवल की न्यू कॉलोनी, जवाहर नगर कैंप और पलवल शहर से आया हुआ पंजाबी समाज का एक बड़ा तबका मिल जाएगा। मेरी कम से कम 100 लोगों से टेलीफोनिक बातचीत हो रही थी और जो उनका मिजाज दिख रहा था वो भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट के लिए चिंताजनक है और कांग्रेस के कैंडिडेट को स्फूर्ति देने वाला था। जो मैं आपको बता रहा था, जब चुनाव शुरू हुआ था, मैंने आपसे पहले ही कहा, तो लगता ऐसा था कि जैसे vipul goel भारी पड़ेंगे, लेकिन चुनाव शुरू होने के बाद में जो माहौल बन रहा है, जैसा lakhan singla के लोग आइडिया दिया करते थे, जैसा उनका जो सोच थी, जो उनका अनुमान था, वो लगता है कि उनके लिए सटीक था। अगर दूसरी बात मैं आपसे करूं तो फिर वैश्य अग्रवाल मतदाता हैं, बड़ी संख्या में हैं। वैश्य अग्रवाल मतदाताओं की बात करें तो वो दोनों पार्टियों में अगर मैं आपसे ये बता दूं कि लगभग बराबर बराबर बढ़ रहा है। lakhan singla के पास भी बड़ी संख्या में वैश्य चेहरे दिखते हैं और vipul goel के साथ भी बड़ी संख्या में वैश्य चेहरे दिखते हैं। इसके बाद यहाँ पर अगर मुस्लिम समाज की बात करें तो लगभग 19,000 के आसपास मुस्लिम समाज का वोट है। वो बड़ा डेंट है कांग्रेस पार्टी के लिए, बहुत बड़ा फ़ायदा है और भारतीय जनता पार्टी के लिए बड़ा डेंट है, क्योंकि वहाँ पर जो मतदाता है, वहाँ का जो वोटर है मुस्लिम समाज का, वो वैसे भी भारतीय जनता पार्टी के पक्ष की तरफ कम होता है, तो वहाँ एक तरफा फ़ायदा कांग्रेस को जाता दिख रहा है। फरीदाबाद विधानसभा में एक गांव है सिंह, और इसके अलावा जाट मतदाताओं की संख्या भी यहाँ पर अगर देखें तो लगभग 15,000 के आसपास जाट मतदाता भी हैं। जाट मतदाताओं के अंदर कांग्रेस को लेकर के पॉजिटिव है। एक आरडब्ल्यूए के प्रधान से मेरी बात हो रही थी टेलीफोनिक, बता रहे थे कि उन्होंने vipul goel के समर्थन में एक कार्यक्रम किया था। उस कार्यक्रम के अंदर जो लोग जुटे थे वो कह रहे थे कि चाय और पकौड़े पर लोग साथ तो बैठे थे, लेकिन जो लोगों का मत था वो भी vipul goel के लिए टेंशन देने वाला और कांग्रेस कैंडिडेट lakhan singla को ऑक्सीजन देने वाला था। अगर इन सब बातों को देखते हैं, अगर जो मैं आपको बता रहा हूँ सभी, तो उस सबको देख करके लगता ऐसा है, हालांकि vipul goel काफ़ी हैवीवेट कैंडिडेट माने जाते हैं, vipul goel को के साथ में आप ये मान सकते हैं कि हरियाणा सरकार में मंत्री रहते हुए या भारतीय जनता पार्टी के अंदर उनका औरा बड़ा है, लेकिन उनके साथ में एक नेगेटिव पॉइंट जो जुड़ता है वो ये नेगेटिव पॉइंट आ जाता है कि vipul goel को जब टिकट नहीं मिला था 2019 में, तो उसके बाद vipul goel लगभग साढ़े तीन चार साल तक राजनीति की मुख्य धारा से विलुप्त रहे थे। उनका राजनीति के जो खासकर चाहे वो भाजपा के लोग हों चाहे वो स्थानीय लोग हों, उनके अंदर वो झुकाव जुड़ाव वो सामंजस्य नहीं रहा था जो एक राजनेता का रहता है। और इधर अगर दूसरी तरफ देखें तो फिर lakhan singla लगातार जो चुनाव पिछली बार भी लड़े थे, इस बार भी चुनाव की तैयारी में लगातार जुटे हुए थे। vipul goel को जहां एक संकट दिखाई देता था, क्योंकि वो 2024 के लोकसभा की भी तैयारी चल रहे थे, कर रहे थे। बदरपुर बॉर्डर से लेकर और करमन बॉर्डर तक आपको vipul goel के बोर्ड शायद आज भी दिख जाए, जिसमें वो फरीदाबाद लोकसभा की तैयारी कर रहे थे। हालांकि टिकट लेने में कृष्णपाल गुर्जर कामयाब हुए और चर्चा ये चलती थी कि जिस प्रकार अजय गौड़ के नाम को बढ़ाया जा रहा है, उसमें चाहे पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल हों और चाहे कृष्णपाल गुर्जर, बात चलती थी कि वो उनकी वकालत पूरी करेंगे। अंतोगत्वा टिकट तो vipul goel लेने में कामयाब हुए, लेकिन बड़ी बात आ जाती है कि जो भारतीय जनता पार्टी का जो संगठन है, क्या वो पूरा उनके साथ जुड़ पाया। और अगर इधर कांग्रेस की बात कर लेते हैं तो भले ही कांग्रेस का संगठन तो नहीं है, लेकिन जो टीम थी वहाँ पे कांग्रेस कार्यकर्ताओं की, अगर मैं आपको बताऊं तो लोकसभा चुनाव के दौरान में काफ़ी ऐसे लोग थे जो करण सिंह दलाल के साथ जुड़े हुए थे और नाराज़ दिखाई देते थे lakhan singla से, चाहे उनके भतीजे रोहित सिंगला हों, चाहे यहाँ के पार्षद अनिल शर्मा हो, ये तमाम नाम थे। लेकिन अगर आप देखते हैं तो फिर वो सभी लोग lakhan singla के साथ दिख रहे हैं। मैं आपको थोड़ा सा और विस्तार से बताऊं, चुनाव के अंदर आपको आपके नज़दीक के क्षेत्रों का काफ़ी प्रभाव दिखाई देता है। vipul goel तीन दिन पहले पलवल गए हुए थे गौरव गौतम का जो भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट हैं उनका चुनाव प्रचार करने। संभवतः उनको पार्टी की तरफ से निर्देश होगा, क्योंकि जो पलवल के निवर्तमान विधायक हैं दीपक मंगला, वैश्य समाज के बड़े नेता हैं वो, और पलवल के निवर्तमान विधायक भी हैं, लेकिन चुनाव प्रचार से दीपक मंगला की दूरी है, शायद उस कमी को पाटने के लिए vipul goel को भेजा गया हो। अब हालांकि करण सिंह दलाल और लखन सिंह, lakhan singla के अंदर 36 का आंकड़ा रहा है, लेकिन एक पुरानी कहावत आ जाती है कि दुश्मन का दुश्मन दोस्त बन जाता है। इधर पलवल में चुनाव लड़ रहे थे, पलवल में चुनाव लड़ रहे हैं गौरव गौतम भारतीय जनता पार्टी की तरफ से, और उनका प्रचार करने जाते हैं vipul goel. और इधर चुनाव लड़ रहे हैं lakhan singla और फरीदाबाद में चुनाव लड़ रहे हैं vipul goel. तो भले ही करण सिंह दलाल और lakhan singla के बीच जो 36 का आंकड़ा था वो दूरी भी लगता है, क्योंकि मैंने जो दो चेहरे आपको नाम बताए, अनिल शर्मा, रोहित सिंगला, ये खासकर करण सिंह दलाल के खासम खास माने जाते थे।
इन दोनों नामों को लेकर के करण सिंह दलाल लोकसभा चुनाव में नाराज भी हुए हुए थे महेंद्र प्रताप सिंह जो कांग्रेस के कैंडिडेट थे, लेकिन अब हवा कुछ बदली हुई, इसलिए संकेत मैं आपसे कह रहा हूं कि राजनीति हो, समाज हो, बिजनेस हो, कुछ भी हो, दुश्मन का दुश्मन दोस्त बन जाता है। इधर जब गौरव गौतम का प्रचार करने जाते हैं पलवल में vipul goel अग्रवाल समाज को साधने के लिए, तो फिर पलवल के लोगों पर, खासकर चाहे वो पंजाबी समाज के हों और चाहे वो जाट समाज के लोग हों, उन पर करण सिंह दलाल के असर को कमतर नहीं आंका जा सकता। तो फिर यहाँ कोई बड़ी बात नहीं है कि करण सिंह दलाल का इंटरनल इशारा हो चुका हो lakhan singla के लिए। इसलिए मैं आपसे कह रहा था कि ये चुनाव कई मायनों में महत्वपूर्ण है और चाहे आप बिजनेस में हैं, चाहे आप राजनीति में, अगर आपके टसल्स हैं, चाहे आप एक ही परिवार में हैं, वो टसल्स भी हमेशा सामने रहते हैं। और वो टसल्स मैंने आपको बताया कि चाहे वो कांग्रेस के अंदर भी हो सकते हैं, सुमित गौड़ जिस प्रकार से lakhan singla के लिए कहा करते थे, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट vipul goel के लिए वो टसल्स भारी पड़ सकते हैं, चाहे वो अजय गौड़ वाले हों और चाहे वो भाजपा के और बड़े छोटे नेताओं के। इन सबको देखते हुए जो ग्राउंड रिपोर्ट है, जो लोग बता रहे हैं, हालांकि आपको हम जल्दी कोशिश करेंगे कि फरीदाबाद विधानसभा क्षेत्र का एक सटीक सर्वे दें और लोगों से बात कराएं, लेकिन जो प्रथम दृष्टया दिखाई पड़ रहा है उसके अंदर आप ये कह सकते हैं फरीदाबाद विधानसभा 89 के लिए अब ना vipul goel बहुत मजबूत हैं और ना ही lakhan singla बहुत कमज़ोर हैं। दोनों के बीच कांटे की भिड़ंत है और दोनों को आप येलो लाइट पर खड़ा हुआ देख सकते हैं। चुनाव चल रहा है, अभी चुनाव प्रचार के लिए आप कहें तो आज से लगभग 11 दिन बाकी बचे हैं। ये चुनाव प्रचार के दौरान चुनाव कौन सी रंगत लेगा, किस रुख चलेगा, किस करवट ऊंट बैठेगा या ऊंट खड़ा रह जाएगा, ये बहुत सारी बातें रहेंगी, आपको बताया करेंगे लगातार। लेकिन फरीदाबाद 89 का आप ये ज़रूर मान लें कि जो मैं आपको बता रहा था कि ना vipul goel बहुत मजबूत और ना lakhan singla बहुत कमज़ोर। आप हमारी बात से कितना सहमत हैं कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।